Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. और मेरे उधर के उधर से आने से ही आप समझ गए होंगे कि आज हम एक नई चीज़ पढ़ने वाले हैं। और ऑब्वियसली आज आप एक नई चीज़ पढ़ने ही वाले हैं जिसका नाम है प्लेटेहेलमिन्थ्स। ठीक है, इस चैनल में आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। और मैं हूं आपकी Biology टीचर शिप्रा तिवारी। तो बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। आज आपने पढ़ना है प्लेटेहेलमिन्थ्स। कल में कल मेरा कोई भी वीडियो नहीं आया था। कल मैंने टेंथ वालों के लिए एक लाइव वीडियो बनाया था, पहचान कौन, ठीक है, क्या पहचाने, क्या चीज है वो वो मैंने बनाया था। अच्छा, वो जो वीडियो मैंने बनाया करीब लाइव सेशन जो था वो करीब एक घंटे का था। उस एक घंटे में टेंथ वालों के साथ साथ वो चीज़ें इलेवेंथ वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इलेवेंथ वालों को भी अल्टीमेटली स्कूल का एग्जाम देना है जिसमें डायग्राम्स में प्रॉपरली लेबलिंग होना बड़ी ज़रूरी है, तो वो भी वो देख सकते हैं। तो कल मैंने इलेवेंथ क्लास वालों को कुछ भी नहीं पढ़ाया था, ठीक है, कल अपन लोगों ने सिर्फ एक इंटरेक्टिव सेशन लिया था, that's it. तो आज मैं इलेवेंथ वालों के लिए, टेंथ वाले, नाइन्थ वाले, जिसको समझ में आ जाए बच्चों, ठीक है, Biology तो एक सब्जेक्ट ही ऐसा है कि चाहे नाइन्थ क्लास का हो, चाहे टेंथ क्लास का हो, चाहे एट्थ क्लास का हो, समझ में सबको आ जाता है, ठीक है। इस सब्जेक्ट के साथ ये सबसे अच्छी बात यह है कि अगर इसको बेहतरीन तरीके से पढ़ाया जाए तो ये किसी को भी समझ में आ जाता है, ठीक है। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या खत्म किया था वो अपन बात कर लेते हैं पहले प्लेटेहेलमिन्थ्स शुरू होने से पहले, ठीक है। लास्ट क्लास में हम लोगों ने टीनोफोरा फाइलम को खत्म किया था ऑन the NCERT बूटी, ठीक है। तो NCERT बूटी मैंने आपको पढ़ाई थी और टीनोफोरा फाइलम को खत्म कर लिया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इन्हें हम गूसबेरी सी वॉलनट कहते हैं, जेली लाइक अपीयरेंस होता है इनका। अगर आप इसको पानी से बाहर निकाल के देखें तो ये आपको जेली जैसी दिखाई देती हैं। इनके बॉडी में आपको छोटे छोटे बिल्कुल सेपरेशन दिखाई देते हैं जिन्हें आप कोम प्लेट्स कहते हैं। तो ये सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ी थी। फिर मैंने आखिरी आखिरी में आपको इसका साइडिपेड लार्वा भी बताया था। तो ये सब कुछ अपन लोगों ने अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। आज हम लोग एक बहुत ही डेवलप्ड फाइलम के बारे में पढ़ने वाले हैं बच्चों, जिसका नाम है प्लेटीहेलमिन्थ्स। जिसका नाम क्या है बच्चों? प्लेटीहेलमिन्थ्स। बहुत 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 महत्वपूर्ण फाइलम है, क्योंकि इस फाइलम के अंदर जो है बहुत ही विनाशकारी लोग आते हैं, ठीक है, बहुत ही विनाशकारी लोग जो है इसके अंदर आते हैं। इसका मतलब ये कि हमारे लिए विनाशकारी हैं, अब इनको तो फायदा ही है खैर, तो बहुत ही विनाशकारी जानवर इसके अंदर आते हैं, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थ्स जो है इसमें जितने भी ऑर्गेनिज्म है, जितने भी जीव हैं, वो सारे फ्लैट होते हैं, सारे चपटे होते हैं, सारे जैसे जो लीफ होती है जैसे वो चपटी होती है ना, वैसे ये भी चपटे होते हैं, लसलसे चिपचिपे आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। प्लेनेरिया इसका बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है जिसके बारे में हम आएंगे आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है।
आपको जनरली एक्वेटिक एनवायरनमेंट में दिखाई देते हैं। ये कहीं भी रह सकते हैं, किसी भी एनवायरनमेंट को सह सकते हैं, जिनको कोई ना मार सके, ठीक है, वो है भैया आपका वर्म्स। सीधी बात यह है, जिनको ना तो डाइजेस्टिव सिस्टम मार सके, जिनको ना हीट मार सके, जिनको ना ठंडा मार सके, तो उनको कौन मार सके? उनको कोई ना मार सके, वो अपने आप ही मर जाएंगे जब उनकी लाइफ साइकिल खत्म हो जाएगी। और हो सकता है कि हमेशा आपके पेट में रहें, ठीक है। तो let's start the flat worms और द प्लेटीहेलमिन्थ्स। प्लेटी का मतलब ही होता है फ्लैट और हेलमिन्थ्स का मतलब होता है मेरे लाल वॉर्म्स, ठीक है। तो आज आपको प्लेटीहेलमिन्थ्स के बारे में पढ़ना है। तो आप क्या देख रहे हैं कि बहुत सारे कलरफुल वॉर्म्स आपको दिखाई दिए हैं। इनकी इतनी लेंथ नहीं होती जितनी आपको ये दिखाई दे रहे हैं। इनकी लेंथ करीब 2 mm से लेकर 20 मीटर तक की हो सकती है। So without a further delay let's the start of the phylum Platyhelminthes, ठीक है, शुरू करें, ठीक है। तो पहला ही मैंने पॉइंट लिख लिख रखा है वाई द प्लेटीहेलमिन्थ्स। बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है मेरे बच्चों, क्योंकि अगर आपने जहां नजर हटी, जहां ध्यान हटा वहां दुर्घटना घटी, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से देखना, समझना और पढ़ना, क्योंकि अब यहाँ से हम लोग टेक ऑफ कर रही है हमारी फ्लाइट, ठीक है। अभी हम लोग रनवे में थे, दौड़ रहे थे, अब हमने टेक ऑफ किया है, ठीक है। रनवे में थे इसका मतलब ये कि अभी तक आप जितनी भी चीजें कर रहे थे, पढ़ रहे थे, वो उतनी डेवलप्ड नहीं थी, पर अब आपकी फ्लाइट टेक ऑफ पे है, इसका मतलब ये कि अब आप सीधे उड़ने वाले हैं, ठीक है। मतलब ये कि अब आपको डेवलप्ड फाइलम के बारे में पढ़ना शुरू करना है, ठीक है। चलो इसी खुशी में पहला पॉइंट क्या बोल रहा है बच्चों? पहला पॉइंट बोल रहा है ये कि ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, ठीक है। आधे से अधिक लोगों को ये पता होगा कि डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड मतलब डोर्सो वेंट्रल का मतलब क्या होता है, पर जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूं, डोर्सो वेंट्रल में दो शब्द जुड़े हुए हैं, जिसमें एक शब्द है डोर्सल, डोर्सल का मतलब होता है पीछे, बैकवर्ड, ठीक है, और एक शब्द लिखा हुआ है वेंट्रल, वेंट्रल का मतलब होता है आगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि ये आगे और पीछे से बिल्कुल चपटे दिखाई देते हैं, जैसे कि कोई लीफ होती है, इसीलिए हम इसे फ्लैट वॉर्म कहते हैं। अच्छा, ये जो इनका जो क्या कहूं मैं बॉडी शेप है, समझना बात को मेरी, ये जो इनका बॉडी शेप है ये बहुत ज्यादा, आपको पता है कि ह्यूमन बीइंग जो है उसको दो आंखें क्यों दी गई हैं कि भैया कोई ऐसा है कि उनको कूटने आए तो खिसक ले उधर से, ठीक है। ह्यूमन बीइंग को कोई दो हाथ क्यों दिए हैं कि खाना मिले तो खा ले वो। वैसे ही इनकी बॉडी फ्लैट क्यों बनाई गई आपको पता है? क्योंकि इंटेस्टाइन जो आपकी आंत होती है उसमें जगह बहुत कम होती है। मेरी बात समझे आप कि जो आंत होती है उसमें बहुत जगह कम होती है। पांच किलो का शेप होता है इनका, ले मोटे तगड़े अपने जैसे होते तो क्या तुम्हारी आंत में रह पाते क्या? नहीं रह पाते, इसीलिए फ्लैट वॉर्म है। इंटेस्टाइन में रहने के लिए इनको स्पेस कम मिलता है, या इस शेप की वजह से वो बहुत ही कम स्पेस में भी रह सकते हैं। ये इनका पैरासिटिक एडेप्टेशन है। Please always remember this point. आई बात समझ में कि अगर आपसे कभी पूछा जाए कि बताइए पैरासिटिक वो एडाप्टेशन क्या है फ्लैट वॉर्म का? तो आप बोलेंगे सबसे पहला पॉइंट कि उसका शेप ही फ्लैट होता है, जिसकी वजह से आंतों में रहने के लिए जगह हमेशा कम लेते हैं। कोई दिक्कत परेशानी? पहला पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया। तो dorsoventrally they are leaf shaped structure, they are flat structure, that is why it is called as flat worm, ribbon worm और कॉल्ड एज प्लेटीहेलमिन्थ्स। तो आप देखिए ये आपकी आंत है, इट इज द इंटेस्टाइन, और एक वॉर्म जो है वो पड़ा हुआ है, ठीक है। अब देखिएगा इसके आगे इसकी कहानी कैसे चलती है। सो नेक्स्ट स्लाइड में अपन लोग मुड़ रहे हैं। देखिए, सो कभी भी हम लोग कोई भी फाइलम पढ़ते हैं बच्चों, तो आपने total almost Protozoa, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, इतने फाइलम्स आपने कंप्लीट कर लिए। और आपको भी पता है कि जब भी हम कोई फाइलम पढ़ते हैं तो पहला जो पॉइंट पढ़ते हैं वो क्या पढ़ते हैं प्यारे बच्चों? वो पढ़ते हैं हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स। क्या पढ़ते हैं? कैरेक्टरिस्टिक्स। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ना शुरू कर रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द प्लेटीहेलमिन्थ्स, ठीक है। क्या लक्षण है उनके, सारी चीजें पढ़नी पड़ेंगी इसमें, symmetry, coelom, body wall, germ layer, ये सारी चीजें, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग, आपको पता है कि हम लोग क्या पढ़ते हैं, हैबिटेट, वो रहता कहाँ है, ठीक है। वैसे भी आपके जो वॉर्म्स होते हैं they love to live in the aquatic environment, पानी पसंद है, पर वैसे ये कहीं भी रह सकते हैं, फ्री लिविंग हो सकते हैं, ठीक है। तो ये लैंड में रह सकते हैं, फ्रेश वाटर, मराइन वाटर और पैरासिटिक नेचर के हो सकते हैं, ठीक है। टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, लैंड में रहने वाले हो सकते हैं, ठीक है, ओके। रेत वेत में रहते ही है। फ्रेश वाटर होता है, जैसे planaria is a fresh water, ठीक है। मराइन भी हो सकते हैं और पैरासिटिक भी हो सकते हैं, जैसे कि आपका क्या कहते हैं टेप वॉर्म वगैरह, ये सब इनके पैरासिटिक फॉर्म है। तो हैबिटेट का मतलब ये है कि ये फ्री लिविंग होते हैं, इनको किसी से कोई मतलब नहीं है, ये स्वतंत्र और मुक्त अवस्था में अपने आप को तैराते रहते हैं, कोई मतलब नहीं है कि पीछे वाला क्या कर रहा है, ठीक है। उसके बाद ये फ्रेश वाटर भी हो सकते हैं, मेराइन वाटर भी हो सकते हैं, और दूसरों का खून चूसने वाले, दूसरों को परेशान करने वाले, मतलब पैरासिटिक फॉर्म में भी पाए जा सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात शुरू करते हैं, ठीक है। तो अब आपको जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं कि स्टडी, ठीक है, तो Shipra Tiwari concept STC point में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। The study of worm causing parasitic infestation in the human is called as helminthology, ठीक है। चाहे हम लोग राउंड वॉर्म पढ़ रहे हो, चाहे हम लोग फ्लैट वॉर्म पढ़ रहे हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप किसी भी प्रकार का कोई भी वॉर्म पढ़ रहे हैं, वॉर्म जिस Biology की शाखा में, जिस Biology की ब्रांच में पढ़ा जाता है, उसे हम हेलमिंथोलॉजी कहते हैं। जितने भी प्रकार के वॉर्म्स होते हैं वो सब हेलमिंथोलॉजी के अंदर ही पढ़े जाते हैं, ठीक है, ओके। चलो, तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि रहता कहाँ है। दूसरा पॉइंट ध्यान से समझे, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। मैं सब कुछ बता रही हूं आपको अब पिछले फाइलम से कंपेयर करके भी। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप बात करें तो इनकी बॉडी में organ system level of organisation होता है, ठीक है, या organ system level of organisation होता है। वैसे आप लोगों ने ऑर्गन ही पढ़ा होगा, ठीक है।
तो अभी तक आप लोगों ने क्या पढ़ा, आप लोगों ने पॉरीफेरा में क्या पढ़ा था कि इनके पास कुछ है ही नहीं भैया, इनके पास कोई ऑर्गन मॉर्गन नहीं है, इनके पास जो है सी सेल्स जो होती हैं वो लूजली एग्रीगेटेड फॉर्म में पाई जाती हैं, ठीक है। ये सेल्स कैसी पाई जाती हैं, लूजली एग्रीगेटेड फॉर्म में पाई जाती हैं, दैट्स इट, ठीक है। पर जब आप आए सीलेंट्रेटा में तो सेल एग्रीगेट होकर टिश्यू बना ली, ओके डन। उसके बाद जब आप टीनोफोरा में आए तो same tissue level of organisation था, पर जब आप प्लेटेहेल्मिन्थ्स में आए मेरे बेटे तो आपने क्या देखा, the tissue get aggregated and they will make the organ, इसलिए इनके में ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ज्यादातर पाया जाता है, ठीक है। So organ level of organisation इनके में पाया जाता है। नाउ जर्म लेयर की हम लोग बात करें, जर्म लेयर की अगर आप लोग बात करेंगे तो मुझे बताइए आप लोगों ने पॉरीफेरा में क्या देखा था? मैडम पॉरीफेरा में हम लोगों ने देखा था कि बाहर वाली लेयर, लेयर जो थी उसको हम पिनाकोडर्म कह रहे थे और अंदर वाली लेयर को हम क्या कह रहे थे, कोएनोडर्म। जब हम लोग सीलेंट्रेटा में आए तो बाहर वाली को हम कह रहे थे एपिडर्मिस और अंदर वाली को हम कह रहे थे क्या, गैस्ट्रोडर्मिस, ठीक है। सेम जैसा टीनोफोरा में थोड़ा विवाद था, लेटेस्ट बुक जो उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक, पर NCERT में डिप्लोब्लास्टिक। पर यहां से इवोल्यूशन शुरू होता है, जहां पर भी कोई एक्सेप्शन अगर आपको दिखाई दे, इसका मतलब ये कि नीट का वो एक फेवरेट क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। आई बात समझ में? तो ये एक फेवरेट क्वेश्चन हो सकता है कि कहां से आपको ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर का ऑर्गेनाइजेशन दिखा। तो एक्चुअली प्लेटेहेल्मिन्थ्स से हम लोगों को ट्रिप्लोब्लास्टिक जो है जर्म लेयर दिखी, मतलब we have well developed ectoderm, endoderm and the mesoderm, ठीक है। आई बात समझ में? नाउ अगली बात करें, हैबिटेट क्लियर हो गया आपको, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्लियर हो गया, जर्म लेयर क्लियर हो गई। अब हम लोग बात करेंगे symmetry, very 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 important. ये क्वेश्चन आ सकता है आपके नीट में, ठीक है। ये नीट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किस फाइलम से सबसे पहले बायलेटरल सिमेट्री शुरू हुई, ठीक है। मुझे बताएंगे आप पॉरीफेरा का क्या है सिमेट्री? कोई सिमेट्री नहीं है, ये एसिमेट्रिकल ऑर्गेनिजम्स होते हैं। फिर आप लोगों ने सीलेंट्रेटा में क्या पढ़ा था? सीलेंट्रेटा में हम लोगों ने पढ़ा था रेडियल सिमेट्री, मतलब आप सेंटर से उसे कई प्लेन्स में काट सकते हैं। पर सबसे पहले आपने पढ़ना, टीनोफोरा में आपने रेडियल बाय रेडियल पढ़ा था। सिमेट्री की बात करें प्लेटेहेल्मिन्थ्स में तो सबसे पहले बायलेटरल सिमेट्री जो है, ठीक है, सपोज that कि ये कोई ऑर्गेनिज्म है तो आप इसे ऐसा दो भागों में काट सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बायलेटरल जो सिमेट्री शुरू हुई थी वो एक्चुअली फ्लैट वॉर्म से ही शुरू हुई थी।
ठीक है। अब एक बात मेरी समझ, समझ लो, ठीक है, जो मैं बोल रही हूँ, क्योंकि आप फ्लैट वॉर्म्स पढ़ रहे हैं और अभी मैंने आपको बताया कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, ये ऑर्गेनिज्म ऐसा ही है, इनको कोई डर नहीं है, ये कहीं भी घुस के खाना खा सकते हैं, ठीक है, ओके। और इनको आप हटा नहीं सकते हैं क्योंकि आपको पता ही नहीं कि ऐसे, अ, घुसे हुए हैं, और आपकी बॉडी भी इनको नहीं हटा सकती क्योंकि इनके पास कुछ स्पेशल अरेंजमेंट्स होते हैं। आई बात समझ में? अच्छा, जैसे कि मान लो किसी से तुम्हारी लड़ाई हो गई, ठीक है, किसी से तुम्हारी लड़ाई हो गई, ठीक है, अब मान लो ना तो तुम्हारे पास कोई हथियार है ना तो तुम्हारे हाथ पैर में दम है, तो हाथ पैर में दम नहीं, हम किसी से कम नहीं, कोई बात नहीं, अपने ये मोटे मोटे दांत, ठीक है, चिपका दो उसके हाथ में, और वो कितना भी तुम्हें मारता रहे, पर अगर तुम्हारे जबड़ों में मजबूती है, समझना बात को, तो कोई तुम्हें हिला नहीं सकता है। ये चीज इनके साथ बहुत ज्यादा एप्लीकेबल होती है। आई बात समझ में? तो इनके पास जो है, अ, हुक्स होते हैं, जैसे कि अगर आपको कोई चीज लटकानी है, किसी चीज से किसी चीज को फंसाना है, तो आप क्या इस्तेमाल करते हैं? हुक्स इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। वैसे इनके पास हुक्स होते हैं। पर उसके पहले आपको ये जानना है कि इनका लोकोमोशन कैसे होता है, इनका लोकोमोशन कैसा होता है, ये चलते कैसे हैं, ठीक है। इनके पास कोई लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं है। लोकोमोशन की बात करोगे तो एक्चुअली इनके पास सीलिया होता है, ठीक है। समझो बात को, इनकी बॉडी में वो सीलिया इंटरनली होंगे, मे भी दिखाई बने, दिखाई बने दे। ये सीलिया के पास ये एबिलिटी होती है कि वो जिलेटिनस लसलसा चिपचिपा सा पदार्थ निकालेंगे। ये लसलसा चिपचिपा पदार्थ जमीन के ऊपर निकलेगा, ठीक है, जो कि उनके सरफेस को स्लिपरी, स्लिपरी बना देगा और फिर वो सड़क सड़क के फिसल फिसल के बाहर हो जाएँगे। तो इसका मतलब ये है कि इनको चलाने के लिए कोई हाथ और पैर की जरूरत है ही नहीं, ये सरफेस को स्लाइमी बनाकर उस पर फिसल सकते हैं, ठीक है। तो इनके फ्री लिविंग फॉर्म्स जो इधर उधर तैर सकते हैं उनके पास सीलिया होता है। मैंने आपको बताया वैसे इनके पास कोई लोकोमोटरी ऑर्गन है ही नहीं क्योंकि जरूरत ही नहीं कहीं जाने की, जाके इंटेस्टाइन में फंस, फंस जाओ, खाते रहो, वहाँ से खाना, आपको जाना कहाँ है, वहीं रहो भैया। पर अगर किसी को फ्री लिविंग फॉर्म है, सपोज that planaria, ठीक है, तो इनके पास छोटे-छोटे सीलिया होते हैं जो, अ, स्लाइम मटेरियल निकालते हैं, सरफेस को नीचे जमीन में निकालते हैं और सरफेस को स्लाइमी बनाकर उस पर वो फिसल सकते हैं, ठीक है। उसके पा-, उसके बाद मैंने आपको बताया कि ये जैसे कि अगर मैं आपको पहली वाली इमेज दिखाऊं, ठीक है, where it is, so here it is. तो अगर मैंने आपको पहली वाली इमेज दिखाऊं तो आप क्या देख रहे हैं कि छोटी आंत के आपके बीच के ल्यूमेन में ये फंसा हुआ है। तो ऐसा क्या है मेरे लाल कि ये फंसा हुआ है, ठीक है। ये क्या करते हैं, अपने हुक्स से पहले क्या करते हैं, इंटेस्टाइन पे ऐसे जाके फंस जाते हैं, ठीक है। उसके बाद सकर्स, सकर्स को जाके उस पर चिपका देते हैं और उसके बाद फिर कुछ भी कर लो ये वहां से निकलते नहीं हैं, ठीक है, ये अपनी जगह को छोड़कर जाएंगे नहीं। तो ये नेता की कुर्सी है जिस पर, जिसे छीन पाना बड़ा बहुत मुश्किल है बच्चों। आई बात समझ में? So they have suckers and hooks. तो ये क्या करते हैं, छोटी आंत में जाकर ऐसे फंस जाते हैं और फिर कुछ भी कर लो आप, इवन इसको तो कोई डाइजेस्टिव जूस भी डाइजेस्ट नहीं कर सकता, ये फंसे रहेंगे और जैसे ही कुछ जूस वूस आएगा ये बोलेंगे नहीं निकलेंगे, नहीं निकलेंगे, कुछ भी कर लो। So they have hooks and suckers, जिसकी वजह से ये कभी भी इनको निकाल पाना इज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। नाउ तो आपको समझ में आया कि एडहेसिव का मतलब होता है चिपकना, ठीक है। इनके पास चिपकने वाले ऑर्गन होते हैं हुक्स एंड सकर्स, ठीक है। So they have two layers of hooks and so many pairs of hook, two pair of suckers and so many pairs of hooks, ठीक है। Now let's come to the next slide, ठीक है। Look at this, this is the original image, ठीक है। देखने में लसलसा चपचपा और गंदा गंदा सा दिख रहा है, पर आगे चल के फ्यूचर डॉक्टर बनोगे तो कैसे चीरोगे इंसान को, है? तो ये सब तो देखना पड़ेगा ही। तो आप क्या देख रहे हैं कि इनके जो है ये वाला जो सरफेस है, ये वॉर्म जो आपके आंतों में रहता है ना, जो दिखता नहीं है, ये माइक्रोस्कोपिक इसका लार्ज व्यू है, ये इतना बड़ा होता है ये। तो इसका जो सर वाला एरिया आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखो, ये वाला जो सर वाला एरिया आपको दिखाई दे रहा है विच इज दिस, ठीक है, ये वाला एरिया है, ओके। इसको आप कहते हैं स्कॉलेक्स, क्या कहते हैं, स्कॉलेक्स। और यहीं से जाके वो आपके हाथों में चिपक जाता है। ये दांत जैसा आपको दिखाई दे रहा है ना इसके सर पे, स्कॉलेक्स पे, इसे आप क्या कहते हैं पता आपको? इसे आप कहते हैं हुक्स। क्या कहते हैं, हुक्स। और आपको ये दिख रहा है आपको वन टू ऐसे पीछे तीन और ये हो गया चार। ये क्या करते हैं, ऐसे जाके स्किन पे चिपक जाते हैं। तो जैसे सक्शन पंप लगा के आप किसी चीज से चिपक जाते हैं ना, वैसे ये भी चिपक जाता है और फिर इसको आप निकाल नहीं सकते, ठीक है, ओके। तो अब देखो ये इसका जो है ये वाला पूरा जो पार्ट है इसको आप कहते हैं स्कॉलेक्स, ठीक है। स्कॉलेक्स के अंदर रोस्टेलम जिससे आपके हुक्स जुड़े रहते हैं और ये रहे सकर्स, ठीक है। और ये है आपका नेक और ये है प्रोग्लॉटिड्स जिसके बारे में मैं अभी आपको पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। आई बात समझ में? ओके। अब आगे कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर ले जनरल वाले, उसके बाद मैं आपको बॉडी बता देती हूँ। अच्छा, बॉडी वॉल आ ही गई है तो let's start talk about the body wall. इनकी जो एपिडर्मिस होती है, एपिडर्मिस मतलब जो आउटर लेयर होती है वो होती है सिंसाइटियल। सिंसाइटियल का मतलब क्या होता है, they have so many nucleus in the cells of epidermis but they all are fused nucleus, ठीक है। और उसके बाद हो सकता है कि अगर वो फ्री लिविंग फॉर्म वाले पैरासिटिक वर्म है तो हो सकता है कि उनमें सीलिया भी पाया जाए, ठीक है। उनके उसके बाद ध्यान से मेरी बात को समझना, नहीं तो नजर हटी और दुर्घटना घटी। देखिए इनकी अच्छा, इनके बॉडी वॉल में और मेनली जो कौन होते हैं, पैरासिटिक होते हैं। मेनली जो कौन होते हैं बच्चों, पैरासिटिक होते हैं। उनकी जो लेयर होती है वो थिक क्यूटिकल से बनी होती है। समझना बात को। पहला इनका पैरासिटिक अरेंजमेंट या एडाप्टेशन क्या है कि इनकी बॉडी फ्लैट है तो कम जगह घेरती है। दूसरी बात यह है कि ये तुम्हारे एलिमेंट्री कैनाल से हुक्स एंड सकर से जुड़े होते हैं, जो कि काफी स्ट्रॉन्ग अरेंजमेंट होता है, इसलिए इनको कोई बहा नहीं सकता, ठीक है। तीसरा इनके पास क्या होता है, तीसरा इनके पास एक थिक क्यूटिकल की लेयर होती है जो इनको प्रोटेक्ट करके रखती है। अच्छा समझना, आजकल बहुत ठंडी आ रही है, ठीक है, या सपोज that कि आज तुम्हारा दोस्त तुम्हारी कंबल कुटाई करने वाला है, ठीक है, तुमको मारेगा, तो उस दिन तुम दस जैकेट पहन के चले जाओ। अब तुम्हें डंडा मारेगा भी तो उतना तुमने जैकेट पहन रखा है तो डंडा लगेगा नहीं ना। Same condition with these worms too, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इनकी जो आउटर लेयर होती है ना, उसके ऊपर क्यूटिकल होता है, तो कितने भी डाइजेस्टिव जूस आए, कितना भी टेम्परेचर आए, कितनी भी ठंडी आए, इनको आप डैमेज नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि cuticle is a complex molecule, ठीक है, ओके। क्यूटिकल बनाता कौन है? क्यूटिकल बनाता है आपका एपिडर्मिस, ठीक है। क्यूटिकल कौन बनाता है? एपिडर्मिस। ऐसी कोई लेयर आपने पहले के फाइलम्स में नहीं पढ़ी है, मैं फिर से कह रही हूं, ऐसा कोई पैरासिटिक एडाप्टेशन आपने पहले के फाइलम्स में नहीं पढ़ा, आप यहीं पढ़ रहे हैं, समझ रहे हो ना बात को। You have to learn and memorise everything जो भी मैं तुम्हें पढ़ा रही हूँ, ठीक है। ये हो गया पैरासिटिक एडाप्टेशन में पहला क्या हम लोगों ने पढ़ा, बॉडी फ्लैट है। दूसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा, हुक्स एंड सकर्स है। और तीसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा कि इनके पास थिक लेयर क्यूटिकल है, ठीक है। उसके बाद अब मेरी बात को ध्यान से समझना, नहीं तो बात जो है वो गड़बड़ हो जाएगी। नीट का क्वेश्चन हो सकता है ये, ठीक है, क्वेश्चन हो सकता है नीट का। अभी तक आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ, जैसे कि आपने सीलेंट्रेटा में पढ़ा है कि सीलेंट्रेटा की जो आउटर लेयर ऑफ सेल्स होती हैं या एपिडर्मिस में टोटल सेवन टाइप की सेल प्रेजेंट होती हैं, जिसमें आपने पढ़ा था एक सेल पढ़ी थी जिसका नाम था एपिथेलियो मस्कुलर सेल, ठीक है, जिसमें आपने क्या पढ़ा था, एक सेल पढ़ी थी जिसका नाम था एपिथेलियो मस्कुलर सेल, पढ़ा था ना? अरे बोलो ना, सोचो, पढ़ा था ना। मतलब वो सिर्फ सेल थी, वो सेल हेल्प करती है उनको मूव करने में। पर एग्जैक्टली आपसे अगर पूछा जाए कि सबसे पहले इवोल्यूशन कहाँ से शुरू हुआ, तो आप बोलेंगे मसल का इवोल्यूशन सबसे पहले प्लेटेहेल्मिन से शुरू हुआ। और ये कौन बनाता है? ये मीजोडर्म की सेल बनाती है, क्योंकि ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं बॉडी के बारे में, अपन डिस्कस कर ही रहे हैं तो let's talk about the body little bit, ठीक है। तो ये हैं आपके हुक्स, ठीक है, ओके, सिक्स टू ट्वेल्व हुक्स हो सकते हैं, ठीक है। स्कॉलेक्स में जो है, scolex is the part of the head, ठीक है, हेड का जो पार्ट होता है उसको अपन कहते हैं स्कॉलेक्स, ठीक है। स्कॉलेक्स के बाद आता है नेक, स्कॉलेक्स के बाद क्या आता है, नेक आता है। तो ये आपको दिख रहा है नेक। अच्छा, इनकी बॉडी में सेगमेंटेशन की बात करूं तो इनकी बॉडी में कोई सेगमेंटेशन फेगमेंटेशन नहीं है मेरे भैया, ठीक है। इनकी बॉडी में कोई सेगमेंटेशन नहीं है, ठीक है। सेगमेंटेशन तो एक्चुअली एनेलिडा से शुरू होता है, तो इनकी बॉडी में कोई सेगमेंटेशन नहीं है, पर आपको सेगमेंट जैसा दिखाई देगा। It is called as pseudo segmentation. क्या कहलाता है ये? स्यूडो सेगमेंटेशन कहलाता है, ठीक है। So it is called as pseudo segmentation, ठीक है, ओके। तो इनकी बॉडी में ऐसा लगेगा कि सेगमेंटेशन है, पर actually this is not true segmentation, क्योंकि सेगमेंटेशन का मतलब तो ये होता है कि बॉडी में जितने भी ऑर्गन पाए जाते हैं उनका रिपीटिशन होना चाहिए। इनके में ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब समझना मेरी बात को। अब आप क्या देख रहे हैं कि बॉडी में इतने सारे आपको सेगमेंट दिख रहे हैं, ठीक है, ओके। क्या दिख रहे हैं आपको? इतने सारे सेगमेंट दिख रहे हैं, ठीक है। इस पूरे पार्ट को आप प्रोग्लॉटिड्स या स्ट्रॉबिला भी कह सकते हैं, ठीक है। आप क्या देख रहे हैं कि सेगमेंट यहाँ छोटे-छोटे दिखाई दे रहे हैं, यहाँ बड़े-बड़े दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ओके। तो addition of segment is called as strobilization. क्या कहलाता है? स्ट्रोबिलाइजेशन। मेरी बात को ध्यान से समझना। इनकी बॉडी होती है फॉल्स सेगमेंटेड या स्यूडो सेगमेंटेड। इनकी बॉडी में बहुत सारे सेगमेंट्स पाए जाते हैं। आई बात समझ में? ये जो बहुत सारे सेगमेंट हैं ये करते क्या हैं? ये कुछ नहीं करते, ये बॉडी बनाते हैं। अब मेरी बात को ध्यान समझना, ये जो आपके हैं ये मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स हैं। ये क्या है आपके? मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स हैं। मेरी बात को ध्यान समझना, ये क्या है? मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स है, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे। और ये है आपके इमेच्योर प्रोग्लॉटिड्स, इमेच्योर प्रोग्लॉटिड्स, बिल्कुल ध्यान से समझना। ये है आपके मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स और ये है आपके इमेच्योर प्रोग्लॉटिड्स। ये छोटे हैं और ये क्या है? बड़े हैं, ठीक है। अब समझना, इन प्रोग्लॉटिड्स में मेल और फीमेल हैं, ठीक है। ये रेड रेड दो दो बना रही हूँ, एक मेल एक फीमेल, एक मेल एक फीमेल, एक मेल एक फीमेल, एक मेल एक फीमेल। पर मैच्योर जो इमेच्योर प्रोग्लॉटिड्स जो ऊपर वाले सेगमेंट है उसमें मेल और फीमेल अभी अच्छे से डेवलप नहीं हुए हैं। डेवलपमेंट कहाँ पर हो गया? डेवलपमेंट यहाँ पर हो गया। देखो बड़े बना दिए मैंने थोड़े, ठीक है। और ये मेल और फीमेल एम लिख देती हूँ और इसको लिख देती हूँ एफ, ठीक है। अब ये जो मेल और फीमेल मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स में है, यहाँ तक आते आते तक इनने क्या बना लिया? इनने फर्टिलाइज कर लिया और इनने बना लिया एग। इनने क्या बना लिया बेटा? एग, ठीक है। तो अब समझना कि इसके पास मेल और फीमेल हैं ऊपर वालों में, इमेच्योर वालों में, पर अभी क्या है वो मैच्योर नहीं हुए। जब आप थोड़े और डेवलपमेंट हुआ, यहाँ से नए नए ऐड होते जा रहे हैं और पुराने वाले पीछे से आते जा रहे हैं। मेरी बात को ध्यान समझना, यहाँ पर मेल डेवलप हो गया, यहाँ पे फीमेल डेवलप हो गया, आगे आए तो इन्होंने फर्टिलाइज किया और एग बना लिया। अब ये वाला जो प्रोग्लॉटिड है, ध्यान से समझना, ये वाला जो प्रोग्लॉटिड है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है ये कट कर गिर जाएगा, ठीक है, और कट कर गिर जाएगा और नया वॉर्म बना लेगा। नया वॉर्म क्यों बनाएगा? क्योंकि इसके पास ऑलरेडी फर्टिलाइज्ड एग है ना। तो इसे, इस प्रोसेस को आप क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को हम कहते हैं एपोलाइसिस। इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? Apolysis. So apolysis is a process जिसमें सेगमेंट जो होता है वो कट कर बाहर गिरता रहता है, उसमें फर्टिलाइज्ड एग होते हैं, जैसे ही वो जमीन पर या पानी पे गिरता है वो एक नया वॉर्म बना सकता है। इस प्रोसेस को the addition of continuous addition of new segment into the worm is called as strobilization and these all segment is called as strobila and the segment is called as proglottids. ठीक है, पूरा structure is strobila and each segment is called as proglottids. So what we are seeing here कि यहाँ पर सर के पास से नए नए ऐड होते जा रहे हैं और पीछे वाले पुराने और बड़े होते जा रहे हैं। पर फायदा ये है कि जो पीछे वाले हैं उनमें मेल और फीमेल मैच्योर हो जाता है और उसके बाद जो है फर्टिलाइज होकर एग बना लेते हैं। उसके बाद ये पार्ट कट जाता है by the process of apolysis और ये जमीन में गिर जाते हैं और एक नया वॉर्म बना लेते हैं। ठीक है, इससे क्या है, यहां पर देखिए ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, समझिएगा बात को, ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों सारे सेगमेंट एक सिर्फ और सिर्फ उधर जुड़े हुए हैं आपके स्कॉलेक्स वाले पार्ट में, क्योंकि स्कॉलेक्स के पास हुक्स एंड सकर्स है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, इंटेस्टाइन की वॉल से चिपके रहते हैं, और ये जो है इनके पास कोई हुक मुक नहीं है ना अभी, ये तो जब डेवलप होंगे तब बनाएंगे। तो ये बोलते हैं तेरा पीछा ना मैं छोड़ूंगा सोनिए, तो ये क्या करते हैं कि ये वहां जाके चिपके रहते हैं और पीछे वाले अपना डेवलपमेंट करते रहते हैं। जैसे ही ये डेवलपमेंट होता है भैया ये वाला पार्ट नीचे गिर जाता है और वो नए वॉर्म्स बना लेते हैं। आई बात समझ में? So take the screenshot of this slide, उसके बाद हम आगे के कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्क्राइब करूंगी, तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया तो आपको क्या समझ में आया मेरे लाल? आपको ये समझ में आया कि भाई बॉडी जो है वो तीन चीजों में डिवाइडेड है। एक है उसका सर वाला पार्ट जिसको आप कहते हैं स्कॉलेक्स, एक है उसकी गर्दन, और तीसरा जो उसका पार्ट है उसे आप कहते हैं स्ट्रॉबिला। ठीक है, स्ट्रॉबिला इज अ पार्ट जिसमें प्रोग्लॉटिड्स ऐड होते हैं। प्रोग्लॉटिड ऐड होने की प्रक्रिया को आप स्ट्रॉबिलाइजेशन कहते हैं। सो नए नए प्रो, प्रोग्लॉटिड्स जो होंगे वो गर्दन की साइड से ऐड होते जाएंगे, जिनको आप इमेच्योर प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं। इसमें हमेशा होता क्या है, इसमें हमेशा इमेच्योर रहते हैं इनके सेक्स ऑर्गन्स, और जैसे जैसे आप नीचे आते जाएंगे the sex organ will mature and they will fertilize, they will make the eggs, ठीक है, ओके। पर अब आप समझना कि ये जो स्यूडो सेगमेंटेशन है ये इनकी क्लास सिस्टोडा में दिखाई देता है। किस में दिखाई देता है? क्लास सिस्टोडा में, ठीक है, ये चीज याद रखना। वैसे इनकी जो बॉडी होती है वो होती है अनसेगमेंटेड, ठीक है, तो स्यूडो सेगमेंटेशन आपको क्लास सिस्टोडा में दिखाई देता है। वैसे जो इनकी बॉडी होती है वो होती है अनसेगमेंटेड। तो जितने भी फ्री लिविंग फॉर्म होते हैं जनरली इनकी बॉडी अनसेगमेंटेड होती है। इनके में आपको सेगमेंटेशन इस टाइप का नहीं दिखाई देगा, ठीक है। हाँ, पर इसमें जो फ्लैट वॉर्म्स होते हैं इनमें ये प्रॉपर्टी होती है बच्चों कि एक्चुअली <clears throat> इनमें सर, ठीक है, इनमें सर, धड़ और सर धड़ क्या, सर जो है समझ में आता है, not even धड़ वड़ पैर वैर नहीं, पर इनके में सर एकदम अच्छे से समझ में आता है, ठीक है। तो ऐसा जो स्यूडो सेगमेंटेशन है ये सिर्फ क्लास सिस्टोडा का कैरेक्टरिस्टिक्स है, बाकी सेगमेंटेशन इनकी बॉडी में पाया नहीं जाता। तो ये आपको समझ में आया, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? आगे बढ़े हम लोग, अच्छा ठीक है, आओ। अब हम लोग तो ये हो गया था अपना बॉडी वॉल अपन लोगों ने कंप्लीट कर लिया था नाउ, ठीक है। Very important, very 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 important, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज अब मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। नीट में इसके क्वेश्चन भी आपको पूछे जा सकते हैं। देखिए हमेशा याद रखिए कि जीवन में हमेशा उन्हीं चीजों के बारे में बात होती है जो चीजें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होती हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मतलब ये नहीं है कि हमेशा चीजें अच्छी हों, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का मतलब ये है कि चीजें खराब भी हो सकती हैं। आई बात समझ में? जिन जो भी चीजें आपको अलग दिखाई देती हैं हमेशा हम लोग बात उस पर ही करते हैं, ठीक है। वैसे ही प्लेटीहेल्मिन्थ्स का भी यही कैरेक्टर, या किसी भी फाइलम के बारे में हम लोग बात करें कैरेक्टर ही होगा। जो चीज एक्सक्लूसिव होती है ना बच्चों, हमेशा उसी के बारे में अपन लोग बात करते हैं, ठीक है। और वही चीज नीट के बारे में नीट में पूछा भी जाता है, क्योंकि सबको सब कुछ पता है, जो एक्सेप्शन है वो लोग गलत कर जाते हैं, क्योंकि जनरली क्या होता है एक्सेप्शन हमेशा मेन पॉइंट से या नॉर्मल पॉइंट से अलग होता है, तो लोग उसको नॉर्मल पॉइंट में कंसिडर करके हमेशा गलत टिक कर देते हैं, इसलिए एग्जाम में हमेशा एक्सेप्शन आते हैं, ठीक है, ओके। हमेशा ये याद रखिए कि इनका जो नर्वस सिस्टम है वो है bilateral type of nervous system. कैसा नर्वस सिस्टम है? Bilateral type of nervous system, please always remember this, ठीक है। Bilateral type of nervous system का मतलब ये है कि इनका नर्वस सिस्टम पूरे बॉडी में फैला हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इनके बॉडी में लैडर लाइक नर्वस सिस्टम पाया जाता है। डायग्राम में देखेंगे हम लोग, क्योंकि जब तक आपने डायग्राम नहीं पढ़ा है तब तक Biology में कुछ भी नहीं पढ़ा है। आई बात समझ में? ठीक है, तो अब मेरी बात को ध्यान से समझना। <clears throat> इनकी बॉडी में प्रॉपरली आपको सिफिलाइजेशन दिखेगा। या मैं ये कहूँ कि अगर आप ये बोले कि फर्स्ट टाइम आपको सिफिलाइजेशन कहाँ दिखा, तो फर्स्ट टाइम सिफिलाइजेशन एक्चुअली हम लोगों को प्लेटेहेल्मिन्थ्स में ही दिखा, ठीक है। फर्स्ट टाइम सिफिलाइजेशन कहाँ दिखा, तो फर्स्ट टाइम सिफिलाइजेशन प्लेटेहेल्मिन्थ्स में ही दिखा। अब आधे से अधिक लोगों के मुंडे में यही नहीं घुस रहा होगा कि सिफिलाइजेशन क्या है। सिफिलाइजेशन में सिफेल का मतलब होता है सिफेलिक, ठीक है। सिफेल का मतलब क्या होता है, सिफेलिक, ठीक है। और सिफेलिक का मतलब होता है हेड, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों को हेड का डेवलपमेंट, ठीक है, हेड का डेवलपमेंट एक्चुअली प्लेटेहेल्मिन्थ्स से ही पता चला, ठीक है। तो सबसे पहले हेड डेवलपमेंट हम लोगों को प्लेटेहेल्मिन्थ से ही पता चला। समझ में आई बात? तो इनके बॉडी में सिफिलाइजेशन पाया जाता है। सिफिलाइजेशन का मतलब यह है कि डेवलपमेंट ऑफ द हेड, ठीक है। तो इनकी बॉडी में डेवलपमेंट ऑफ हेड पाया जाता है। ओके, नाउ अब समझिए, यहां पर पाए जाते हैं इनके हेड रीजन में सेरिब्रल गैंग्लिया। इनके बॉडी में पाए जाते हैं सेरिब्रल गैंग्लिया, ठीक है। गैंग्लिया इज व्हाट, ठीक है। क्वेश्चन इज दैट कि गैंग्लिया क्या है मैडम, बताइए। Ganglia is the group of nerves, group of, group of not nerve, groups of cytons, ठीक है। नाउ क्वेश्चन इज कि व्हाट इज द साइटॉन, ठीक है। ओके, बिल्कुल ध्यान समझते जाइएगा, इंटरलिंक्ड है। सपोज दैट कि I am drawing a, I am drawing a nerve, ठीक है। So this is the dendron, this is the cyton, this is what cyton, and this is the axon, ठीक है, this is the axon, isn't it, ठीक है। आई बात समझ में? So this is the cyton, this is the axon, done. Okay, now this is the cerebral ganglia. So ganglia में हमेशा ग्रुप ऑफ साइटॉन होते हैं। आई बात समझ में? इसमें साइटॉन्स के ग्रुप होते हैं, हमेशा ये याद रखिए, ठीक है। आई बात समझ में? तो इनके पास सेरिब्रल गैंग्लिया होते हैं दो, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी इसमें। अब यहां पर ग्रुप ऑफ साइटॉन्स हो गए, पर अब इनका जो एक्सॉन होगा, इनका जो एक्सॉन होगा वो इनके बॉडी के ऊपर इस तरीके से पूरी बॉडी में फैला हुआ होगा in the form of bunch, in the form of bunch, ठीक है, कोई दिक्कत इसमें। अब मेरी बात को ध्यान समझना कि इनके सर में ग्रुप ऑफ साइटॉन्स होते हैं, साइटॉन का जो एक्सॉन वाला पार्ट है वो इनके पूरे बॉडी में पाया जाता है, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान समझें कि इसके ऊपर भी, ठीक है, ये जो आपका बन गया है इसके ऊपर भी क्या पाए जाते हैं, ध्यान से देखो, यहाँ पर भी नर्व्स हैं, ये नर्व का एक्सॉन, यहाँ पर भी गैंग्लियाज हैं, ठीक है, ये हो गए इनके गैंग्लियास, ठीक है। तो यहाँ पर भी नर्व्स हैं और ये हो गए इनके एक्सॉन, ठीक है। So this is the ganglia, this is also the ganglia, ठीक है। अब आप क्या देख रहे हैं कि ये cerebral ganglia which is the group of cyton, इनके जो एक्सॉन है वो पूरे बॉडी में ये आपको येलो येलो दिखाई दे रहे हैं, पर इनके ऊपर भी आपको क्या दिखाई दे रही है, नर्व्स। इधर भी नर्व्स दिखाई दे रही, इधर भी नर्व्स दिखाई दे रही है। इन दोनों नर्व्स के जो एक्सॉन है वो बीच में सीढ़ी लाइक अपीयरेंस बना लेते हैं। आई बात समझ में? तो इनके जो नर्व्स होते हैं वो सीढ़ी लाइक अपीयरेंस बना लेते हैं। जैसे कि अगर मैं आपको सिंप्लीफाई करके ड्रॉ करके दिखाऊं, यहाँ पे ड्रॉ कर देती हूँ। Suppose that this is one group of neuron which is called as cerebral ganglia and this is second neuron, ठीक है। सो एक न्यूरॉन, बहुत सारे साइटॉन है तो बहुत सारे इनके क्या हो गए, एक्सॉन हो गए, बहुत सारे इनके भी एक्सॉन हो गए, ठीक है। So this is what, this is the cerebral ganglia, ठीक है। यहाँ जी लिख दूं, सेरिब्रल गैंग्लिया। तो ये एक सेरिब्रल गैंग्लिया हो गया, ये दूसरा सेरिब्रल गैंग्लिया हो गया। Ganglia is what, it is a group of cyton. तो नर्व का जो हेड होता है उसको साइटॉन कहते हैं, जो डंडी होती है उसको अपन एक्सॉन कहते हैं। तो ये इसका हेड हो गया, ये सबकी डंडियां हो गई, बहुत सारे साइटॉन है, ये हो गई इसकी डंडियां। अब समझना मेरी बात को, अब इन जो आपकी जो डंडियां हैं इनके ऊपर भी ग्रुप ऑफ साइटॉन्स हैं, इनके ऊपर भी ग्रुप ऑफ साइटॉन्स हैं, इनके ऊपर भी ग्रुप ऑफ साइटॉन्स हैं, ठीक है। अब ये जो ग्रुप ऑफ साइटॉन्स है बच्चों, ध्यान समझो, ये ग्रुप ऑफ साइटॉन्स की जो एक्सॉन है ये हो गई ये, ये हो गई ये, ये हो गई ये, ये हो गई ये, ठीक है। इधर ऐसे ही ग्रुप ऑफ साइटॉन की जो एक्सॉन है वो हो गई ये, वो हो गई ये, वो हो गई ये, ये, ये। तो don't you think so कि it is looking like a ladder? तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा है कि ये लैडर जैसा दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा है। तो इसे हम ladder like, ladder like nervous system भी कहते हैं। तो मेरी बात समझे आप कि इनकी बॉडी में आपको डिस्टिंक्ट हेड दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा डिस्टिंक्ट? आपको हेड दिखाई देगा। हेड में ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स होते हैं जिन्हें आप सेरिब्रल गैंग्लिया कहते हैं। सारे सेरिब्रल गैंग्लिया के जो ग्रुप ऑफ एक्सॉन्स हैं वो इनकी बॉडी में बायलेटरली इस तरीके से फैले होते हैं, ठीक है। बायलेटरली मतलब बीचों बीच फैले होते हैं, ठीक है। अब इन बायलेटरल ग्रुप ऑफ एक्सॉन्स के ऊपर भी ग्रुप ऑफ साइटॉन्स पाए जाते हैं जिनको हम ट्रांसवर्स लॉन्गिट्यूडनल या ट्रांसवर्स जो है तो गैंग्लिया कह सकते हैं। इन गैंग्लिया के भी क्या निकलेंगे भाई, एक्सॉन निकलेंगे, इधर से इनके एक्सॉन निकलेंगे, उधर से उनके एक्सॉन निकलेंगे और दोनों तरफ से फ्यूज हो जाएंगे। And they make a ladder like arrangement. They make what? Ladder like arrangement. So Platyhelminthes have most primitive type of nervous system, ठीक है, which is called as ladder like nervous system.
ठीक है, तो आपने देखा कि इनके पास जो न्यूरॉन्स होते हैं उनके पास साइटॉन और एक्सॉन दोनों होता है। यही आपने जब क्या पढ़ा था, सीलेंट्रेटा पढ़ा था या टीनोफोरा पढ़ा था, तो उसमें कोई ऐसा सिस्टम नहीं था, ठीक है। आपने उसमें सीधे पढ़ा कि भैया <clears throat> उनके में जो नर्वस सिस्टम होता है वो नर्व नेट वाला होता है। कैसा होता है नर्व नेट? कि उनकी बॉडी में ऐसे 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 पूरा जो नर्वस सिस्टम है वो नेट जैसा पाया जाता है। पर इनके में ऐसा नहीं है, इनके में कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट लैडर जैसा आपको दिखाई देता है। So first time cephalization start हुआ एक्चुअली फ्लैटवॉर्म से। मैंने आपको पूरी कहानी नर्वस सिस्टम की अच्छी तरीके से समझा दी। तो ऊपर दो ग्रुप ऑफ साइटॉन्स हैं, उनके एक्सॉन पूरे ऐसे फैल गए, और फिर इन एक्सॉन के ऊपर भी ग्रुप ऑफ और साइटॉन्स हैं, उनके एक्सॉन ऐसे आ गए। तो ये ladder like, ladder like, ladder like, ladder like, इनको आप ट्रांसवर्स नर्व्स भी कह सकते हैं, ठीक है। नर्व कॉर्ड, रस्सी, ओके। इनका जो नर्व सिस्टम होता है, एक और चीज बता दूं मैं, इनका जो nerve, where it is, where it is, where it is, where it is, ठीक है, इनका जो नर्वस सिस्टम होता है वो होता है वेंट्रल। मैं किसी और कलर से लिखूं क्या? Let me select the colour for us, purple लें क्या? हाँ लेते हैं। वेंट्रल जो है इनका नर्वस सिस्टम है वो होता है सॉलिड, ठीक है। तो इनका जो नर्वस सिस्टम है वो वेंट्रल और सॉलिड होता है, फ्रॉम सर टू the पूंछ तक, मतलब पीछे तक, दे डोंट हैव टेल, ठीक है। ये हो गया। चलो अब अपन आगे बात करते हैं। हाँ, नर्वस सिस्टम वाला पॉइंट तो समझा दूं, ठीक है। तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो ये ले लीजिए ताकि आपको और ज्यादा समझ में आ जाए, ठीक है। ये हो गया। चलो अब आ जाओ नर्वस सिस्टम में अगला पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम ये तो हम लोगों को समझ में आ गया कि ये जो नर्वस सिस्टम होता है it is a most primitive and ladder like, ठीक है। अच्छा, अब मेरी बात को ध्यान से समझना, क्योंकि हम लोग सेंस ऑर्गन के बारे में बात कर ही रहे हैं, तो इनके में सेंस ऑर्गन जो है वो होता है आई स्पॉट, ठीक है। ओके ओके, आपकी बॉडी में भी तो आई स्पॉट होता है, ठीक है। और इनके बॉडी में एक बैलेंसिंग ऑर्गन भी होता है, ठीक है। इनकी बॉडी में balancing organ, actually it is not the sense organ, it is the balancing organ, ठीक है। इनका जो बैलेंसिंग ऑर्गन होता है, जो कि आपने कई जगह पढ़ा भी है, इसे आप कहते हैं स्टैटोसिस्ट। क्या कहते हैं बच्चों? स्टैटोसिस्ट। आई बात समझ में? सो, इनके पास, इनके शरीर के सर पर पाया जाता है आई स्पॉट, ठीक है। आई स्पॉट जो है इनको क्या बताता है बच्चों, ध्यान से समझो, आई स्पॉट इनको क्या बताता है? आई स्पॉट जो है, ये आई स्पॉट होता है लाइट सेंसिटिव। क्या होता है आई स्पॉट? लाइट सेंसिटिव, ठीक है। इनका जो आई, आई स्पॉट होता है लाइट सेंसिटिव, और ये डिटेक्ट करता है खतरा, डिटेक्ट the क्या कह सकते हैं इसको, प्रीडेटर, ठीक है, डिटेक्ट द प्रीडेटर टू, ठीक है, ओहो लेट इट बी, ठीक है। तो इनका जो आई स्पॉट है वो क्या डिटेक्ट करता है प्यारे बच्चों? इनका जो आई स्पॉट है, इवन तुम्हारा भी, मैं इनका क्या बात कर रही हूँ भैया, इवन तुम्हारा भी, तुम्हारे आंखों में लाइट जला देते हो तो कैसे करते हो बताओ? ऐसे करते हो ना, ऐसे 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 करते हो ना, वैसे ये भी है। अगर तुम्हें ये लगता है कि इनके आई स्पॉट से ये देख सकते हैं तो ये बहुत ही बड़ी गलतफहमी है। ये अपने आई स्पॉट से देख वेख नहीं पाते, पर ये है कि ये जो है लाइट जो है सेंसिटिव होते हैं, तो अगर आप किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर लाइट जला दोगे तो तिलमिला के भाग जाएगा। दूसरा ये डिटेक्ट कर पाता है कि इनका शिकारी तो नहीं आ रहा, तो ये ये भी डिटेक्ट कर सकते हैं। तो इनके पास सेंसिटिविटी के लिए आई स्पॉट होता है जो कि लाइट सेंसिटिव होता है और प्रीडेटर से बचाता है। नाउ दूसरा, ये एक बैलेंसिंग ऑर्गन भी होता है इनके पास एक, ठीक है, it is not a sensitive organ, it is a different point, but you should know कि इनके शरीर में एक बैलेंसिंग ऑर्गन भी होता है जिसे हम स्टैटोसिस्ट कहते हैं। मेरी बात को फिर से सुनना कि इनके पास एक बैलेंसिंग ऑर्गन भी होता है जिसे हम स्टैटोसिस्ट कहते हैं, जो आपने कई बार और भी पढ़ा, जो इनको बैलेंस करता है कि यहाँ रहो यहाँ नहीं रहो, ये तुम्हारा ये तुम्हारा नहीं है। So it will help in the detection of self and non self, ठीक है। नाउ तो शिप्रा तिवारी कंसेप्ट में cephalization firstly started from this phylum, it means to say that head. अब हेड के पास ये नहीं है कि उनके पास ये है वो है, नहीं, they have simply form the head. जैसे तुम्हारे शरीर में हेड को हम पहचान सकते हैं, वैसे इनके शरीर में तुम हाथ पैर कमर जो है नहीं पहचान पाओगे, पर तुम हेड पहचान पाओगे, क्योंकि हेड के पास आई स्पॉट होता है जो फ्यूचर में ये बताता है कि आगे चल के जब हमारा हेड बनेगा तो हमारे में भी आंखें यहीं बनेगी। अब किसी की आंखें तुम यहाँ बने देखे हो क्या? अरे बताओ मुझे, अगर तुमने देखा है कभी कि किसी के कान के पास उसकी आंख लगी हो? नहीं, हमने यही देखा कि हमेशा आंख जो होती है वो हेड के ऊपर ही होती है। तो ये कहां से स्टार्ट हुआ? ये स्टार्ट हुआ फ्रॉम the Platyhelminthes. आई बात समझ में? So cephalization it means to say that the development of the head, ठीक है, सो डेवलपमेंट ऑफ हेड जो है ये कहां से स्टार्ट हुआ आपके? ये स्टार्ट हुआ प्लेटीहेलमिन्थ्स से। इसका मतलब ये कि फ्यूचर में जब कभी नेत्र बनेंगे तो वो खोपड़ी पे ही बनेंगे, कभी कमर पे आंख नहीं बन सकती है, ठीक है। नाउ अगली चीज के बारे में बात करते हैं हम लोग। तो ये हो गया अपना, ये सबको समझ में आ गया। लेबलिंग इसके हिसाब से बताते हैं, cerebral ganglia, transverse commissure, it is the commissure मतलब जहां पे दो एक्सॉन्स अटैच हो रहे हैं। This is the longitudinal nerve cord, ये एक्सॉन की नर्व कॉर्ड बन रही है, and it is a plexus which is the bunch of the dendrites. Plexus का मतलब बंच, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं सीलोम की, ठीक है। हम लोग किसकी बात करते हैं? सीलोम। मैंने जब ये पढ़ाना शुरू किया था, मैंने तब भी आपको बताया था कि बहुत सारे लोगों को ये लगता है, ठीक है। जब मैंने आपको ये पढ़ाना शुरू किया था तब भी मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे लोगों को ये लगता है मेरे बच्चों क्या लगता है? ये लगता है कि भैया ट्रिप्लोब्लास्टिक है तो सीलोम तो होगा ही, नहीं होता, क्योंकि इनके में मीजोडर्म सॉलिड होता है। आई बात समझ में? इनके में मीजोडर्म सॉलिड होता है, ठीक है, ओके। तो इनके बॉडी में बस आप एक चीज क्लियर क्या कर सकते हैं कि इनके बॉडी में इंटीरियर मतलब हेड पहचान सकते हैं और पीछे का बॉडी पार्ट, क्योंकि इनके पास वेल डेवलप्ड सिफिलाइजेशन होता है, ठीक है, ओके। अब मुझे बताओ कि आप लोगों ने पॉरीफेरा में क्या पढ़ा था? एसीलोम सिलोम का तो कोई चांस ही नहीं है क्योंकि सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। फिर अपन लोग दूसरे में सिलेंट्रेटा पढ़ा है तो टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, उनके पास वैसे ही ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं, टीनोफोरा में भी नहीं है। Now next thing is body plan and digestive system, ठीक है। बॉडी प्लान के बारे में अगर मैं बात करूं तो इनकी कुछ क्लासेस ऐसी हैं, ठीक है। क्लासेस के बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, हालांकि क्लासेस जो है आपके NCERT में नहीं दी हुई है और ये आपके एग्जाम में भी नहीं आएंगी, but you should know, at least you should frame the answers, ठीक है। बॉडी प्लान के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। इनकी कुछ क्लासेस ऐसी होती हैं जिनके में डाइजेस्टिव सिस्टम है ही नहीं, ठीक है। इनकी कुछ क्लासेस मतलब सिस्टोडा, ठीक है, मैं बताती हूँ, क्लास सिस्टोडा के जो जानवर होते हैं इनके पास है ही नहीं, मांगता ही नहीं अपने को, ठीक है। क्यों नहीं मांगता? मुझे एक बात बताओ कि अगर आज किसी भी लड़की को खाना पकाना क्यों नहीं आता? मतलब some of the girls, normally girls को अच्छा खाना बनाना आता है, ठीक है, I am not one of them, मुझे तो नहीं आता, ठीक है, मैं तो बहुत ही बेकार प्राणी हूँ, पर मैंने देखा है कि लड़कियां बहुत ही अच्छा खाना बनाती हैं, लड़के भी बहुत अच्छा बनाते हैं। और उसमें आपने देखा कि पर अगर आप उनके घर में बहुत सारे लोग हों खाना बनाने के लिए तो वो सीधा पका पकाया खाना खाते हैं, उनको जरूरत ही नहीं बनाने की। वैसे ही इनके साथ भी है, ठीक है। इनके साथ क्या प्रॉब्लम है बच्चों? प्रॉब्लम क्या है? It is a benefit, it is a survival advantage, ठीक है। ये शरीर में आपकी इंटेस्टाइन के अंदर रहते हैं, ठीक है, आपके इंटेस्टाइन में अंदर रहते हैं और जो भी खाना आप पचाते जाते हैं, दे दनादन दे दनादन आ आ आ खाते जाएंगे, ठीक है, तो ये चिपके रहते हैं, आओ आओ यक्कू अपन तो तुम्हें निपटा लेंगे, ठीक है। तो ये जो भी खाना आप पचा के ले जाते हैं ये हुक्स एंड सकर से चिपके रहते हैं, गपा गप गपा गप खाते रहते हैं। तो डाइजेशन की जरूरत ही नहीं है ना, क्योंकि ये तो चिपके हुए हैं, ठीक है। पर जो फ्री लिविंग होते हैं उनको डाइजेस्टिव सिस्टम की जरूरत होती है, पर डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट तो है इनके में, इनके में एलिमेंट्री कैनाल प्रेजेंट तो है, पर इनका जो बॉडी प्लान है वो है ब्लाइंड सैक। क्या है इनका बॉडी प्लान भैया? इनका जो बॉडी प्लान होता है वो होता है blind sac body plan plan. इसका मतलब ये कि they have mouth but they don't have anus, ठीक है। So they can ingest the food from the mouth and they can excrete by the excretory pore and maybe the mouth too.
ठीक है, तो सिर्फ ये पॉटी भी वहीं से करते हैं और खाना भी वहीं से खाते हैं, ठीक है। कई बार पॉटी एक्सक्रीटरी पोर से भी कर सकते हैं, ओके। नाउ तो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, they have mouth but they don't have anus. This type of body plan is called as, मेरे प्यारे बच्चों, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम है if they are free living, some of the exceptions are there जो कि मैंने आपको बताया। So look at this, okay okay okay. So they have eye spot जो कि मैंने जिसके बारे में आपको बताया, they have ganglia which is a group of cytons, this is yellow yellow, ठीक है। Now this is a ventral nerve cord, मैंने आपको बताया वेंट्रल नर्व कॉर्ड्स होते हैं, वेंट्रली नर्वस सिस्टम है इनका और वो सॉलिड होता है। अब आप देखो कि माउथ की जगह पर माउथ नहीं है, आप इसमें अलग सी चीज क्या देख रहे हो, आप इसमें अलग सी चीज ये देख रहे हो कि माउथ की जगह पर माउथ है ही नहीं, माउथ है इनके सेंटर पर, ये ऐसे करके किसी भी चीज पर चिपक जाते हैं जिससे इनको न्यूट्रिशन लेना है। ये ऐसे करके अपने होस्ट के ऊपर चिपक जाते हैं जिससे इनको क्या लेना है मेरे प्यारे बच्चों, न्यूट्रिशन लेना है। उसके बाद यहाँ से ये लेके आते हैं, फेरिंग से लेते हुए, फेरिंग से लेते हुए ये सीधा आपके गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी या एलिमेंट्री कैनाल में डाल देते हैं। तो माउथ की जगह पे माउथ नहीं है, बॉडी में इधर की ओर होता है, तो ये ऐसे आया, चिपक गया, लिया, गैस्ट्रोवैस्कुलर में डाल दिया और फिर डाइजेशन किया। आई बात समझ में? ठीक है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम इनका इनकम्प्लीट होता है, ठीक है। They have mouth but they don't have anus, please always remember this, ठीक है। नाउ ठीक है, देखो देखो देखो, वैसे S T C Shipra Tiwari concept point को शिप्रा तिवारी ने बता दिया है, पर यहाँ पे लिखा हुआ है कि कल को जब आप लोग ये नोट्स देखें तो किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। सो हाँ, कहाँ थे अपन लोग? हो हो हो, यहाँ पे थे क्या अपन लोग? हाँ। सो, इनके बॉडी में जो ये एनिमल, जो इस क्लास के एनिमल होते हैं, इनके में डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है वो कंप्लीटली एब्सेंट होता है। कारण मैंने बताया, जरूरत ही नहीं है क्योंकि हम पका पकाया दे तो रहे हैं बना बना के, लो लेते जाओ, ठीक है। सो क्लास सिस्टोडा जो है, जिसके बारे में मैं अभी आपको पढ़ाऊंगी भी थोड़ा सा, उनके पास डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता, ठीक है। They don't have skeletal system because उनको जरूरत ही नहीं है। अब स्केलेटल सिस्टम स्टिफ हो जाएगा, कड़क हो जाएगा, तो तुम्हारे इंटेस्टाइन में कैसे रह पाएंगे, बड़ा मुश्किल हो जाएगा ना रहना। तो इसलिए इनके पास स्केलेटल सिस्टम नहीं होता है, क्योंकि अगर स्केलेटल सिस्टम हो जाएगा ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी। आई बात आपको समझ में? क्योंकि अगर इनके पास स्केलेटल सिस्टम हुआ तो प्रॉब्लम हो जाएगी, बिकॉज बॉडी स्टिफ हो जाएगी तो जगह नहीं मिलेगी ना। अभी तो क्या लचीले हैं, मस्कुलर बॉडी है तो बढ़िया इधर, क्योंकि मसल्स तो डेवलप हो ही गई हैं इनके पास, तो ये कहीं भी घुस जाते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ये सीधे जो है माउथ से खाना लेके पूरी बॉडी पार्ट में ईच ईच पार्ट को सर्कुलेट कर देते हैं। बिकॉज सो इनकी बॉडी तो बड़ी भी हो सकती है, वन एम एम से ट्वेंटी जो है तो मीटर तक हो सकती है, पर इनके लिए कोई सर्कुलेटरी सिस्टम जरूरत नहीं है। रेस्पिरेशन में बात करूं, इनकी बॉडी को अगर आप देखें तो ये आपको जनरली लसलसी और चिपचिपी दिखाई देगी, ठीक है। इनकी बॉडी लसलसी और चिपचिपी दिखाई देती है। इसका मतलब ये कि ये ऑक्सीजन को ठीक है। ऑक्सीजन को जो है बाहर से डिसॉल्व करके स्किन के वाटर से, मॉइस्चर से अंदर की ओर ले लेते हैं। पर इसमें बहुत सारे ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं जो एनारोबिक रेस्पिरेशन कर सकते हैं, जो इनमें वो जीव आते हैं जो आपके इंटेस्टाइन में रहते हैं, क्योंकि आपके इंटेस्टाइन में ऑक्सीजन का उतना ज़्यादा अमाउंट है नहीं, जिसकी वजह से ये हमेशा, अ, उस जगह पर या कहें कि ये एनारोबिक रेस्पिरेशन भी कर सकते हैं, क्योंकि इनके पास ये सर्वाइवल एडवांटेज है, ठीक है। मैं पढ़ाऊंगी भी आखिरी में, ठीक है। तो ये बॉडी सरफेस से भी गैसेस एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड तो अल्टीमेटली कोई भी रेस्पिरेशन करो प्रोड्यूस तो होगा ही, ठीक है। ओके, नाउ इनकी बॉडी में सबसे स्पेशल जो ऑर्गन है एक्सक्रीशन के लिए, ठीक है, इनकी बॉडी में एक्सक्रीशन के लिए जो बेहतरीन एग्जाम्पल है या उदाहरण है, एक्सक्रीशन जो पार्ट है वो है इन पे पाई जाने वाली फ्लेम सेल्स, ठीक है, इन पर पाई जाने वाली फ्लेम सेल्स, ठीक है। सो ये भी नीट का क्वेश्चन है, आई बात समझ में, it is also the question of NEET, ठीक है, ये भी नीट का क्वेश्चन है कि ये फ्लेम सेल्स क्या होती हैं, ठीक है, ये आपसे पूछा जाएगा कि किस फाइलम में फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है। फ्लेम सेल्स जो है एक्चुअली क्या होता है कि जैसे जलती हुई लौ दिखती है वैसे इनका अरेंजमेंट ये एक्सक्रीटरी सेल्स में होती है सीलिया, सीलिया इस तरीके से अरेंज रहती है, ऐसा लगता है कि आग जल रही है, इसलिए इसका नाम फ्लेम सेल पड़ा, ठीक है। ओके, फ्लेम सेल का दूसरा नाम सोलेनोसाइट भी होता है, ठीक है। और फ्लेम सेल जब इकट्ठा हो जाती है तो इनको आप प्रोटो मतलब पहले, नेफ्रीडिया मतलब नेफ्रॉन्स, मतलब एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो बना वो एक्चुअली इसी फाइलम से बना हुआ है। आई बात समझ में, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है। नाउ दे आर अमोनोटेलिक क्योंकि ये पानी या मॉइस्चर में रहते हैं, ठीक है। अगर ये किसी की बॉडी में पैरासिटिक फॉर्म में भी रह रहे हैं तो they can produce ammonia and will convert the ammonia into the urea by the urea cycle, ठीक है। तो ये अमोनिया प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इनमें रेस्पिरेशन में ऐसा भी होता है कि एनारोबिक रेस्पिरेशन भी शो करें, तो जो टीनिया होता है वो इंटरनल पैरासाइट है और ये एनारोबिक रेस्पिरेशन शो करता है, ठीक है। नाउ अब मैं आपको फ्लेम सेल्स के बारे में थोड़ा सा बता दूं, ठीक है। फ्लेम सेल्स के बारे में आ जाइए। फ्लेम सेल्स क्या है, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखिए। ये जो आपको अरेंजमेंट दिखाई दे रहा है ऐसे, ठीक है, this is the bulb like arrangement, this don't you think so it is called as flame cells, it is called as flame cells, ठीक है। अब आप क्या देख रहे हैं कि इसमें आपको एक छोटे छोटे सीलिया दिखाई दे रहे हैं सेल्स के अंदर, ठीक है।
ये सीलिया आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि आग लगी हुई है, तो इन फ्लेम सेल्स के अंदर एक्चुअली सीलिया का अरेंजमेंट ऐसा होता है कि ऐसा लगता है जल रहा है कुछ, ठीक है। तो ये सी क्या करते हैं, ये करते ये हैं, ध्यान से समझना, इनकी बॉडी में फ्लेम सेल्स कुछ इस तरीके से पूरे बॉडी में फैले होते हैं, और ये डॉट डॉट को बिल्कुल ध्यान से देखना, ठीक है, ओके। तो इनकी बॉडी में जो फ्लेम सेल्स है ये पूरी बॉडी में इस तरीके से फैले हुए रहते हैं, येलो येलो कलर के दिखाई दे रहे हैं क्योंकि कलर ही येलो होता है। आई बात समझ में? तो इनकी बॉडी में फ्लेम सेल्स का अरेंजमेंट ये होता है। उसके बाद जब ये माउथ से कुछ खाना खाते हैं और पूरे बॉडी को देते हैं और बॉडी कुछ भी एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोड्यूस करती है, तो वो क्या कर, पहले कहाँ जाता है, पहले कहाँ जाता है, या एक्चुअली ये किडनी की तरह बिहेव करते हैं। तो किडनी क्या करती है, ब्लड को फिल्टर करती है, अच्छी चीजें वापस बॉडी को दे देती है, गंदी चीजों को बाहर निकालती है। वैसे ये भी खाने का पचा हुआ भोजन इसके थ्रू जब आप गुजारेंगे तो गंदी गंदी चीजों को ये यहीं पर रोक लेगी और अच्छी अच्छी रोक लेगी, गंदी गंदी चीजों को ये रोक लेगी और अच्छी अच्छी चीजों को ये ब्लड में, ब्लड तो है नहीं, बॉडी में जाने देगी। जो बेकार बेकार चीजें हुई हैं वो इनकी बॉडी में खूब सारे पोर होते हैं, वहीं जस्ट अरेंजमेंट में दनादन बाहर करती जाती है। मेरी बात समझे आप कि इनकी बॉडी में फ्लेम सेल्स होती हैं, इनमें सीलिया होता है। सीलिया क्या करता है, अच्छी अच्छी चीजों को बॉडी में जाने देता है। जो भी खाना ये लेते हैं माउथ के थ्रू उसे डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेस्ट करने के बाद ये फ्लेम सेल्स को देते हैं, फ्लेम सेल्स अच्छी चीजों को वापस बॉडी में दे देती है और बेकार चीजों को एक्सक्रीटरी पोर जो कि इनकी पूरे बॉडी में फैले हुए हैं उनसे बाहर कर देती है। आए बात समझ में? और मे बी जो माउथ है उससे भी बाहर कर सकते हैं। So this is all about the some characteristics of the, uh, Platyhelminthes. कुछ और भी बचे हैं जिनके बारे में नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे। So see you in the next class. घर पे रहो, सेफ रहो, कुछ नहीं समझ में आता, बहुत सारा पढ़ा दिया ना, समराइज करके अच्छी तरीके से पढ़ो। So see you in the next class. घर पे रहो, पढ़ाई करते रहो, अपना ध्यान रखो। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you so much.